Hello friends and medicine industrial pharmacy one BP five zero two T के इस वीडियो में हम लोग यूनिट फोर में Ophthalmic Preparations में Evaluation of Ophthalmic Preparations के बारे में बात करेंगे। इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि जब हमारी Ophthalmic Preparation प्रिपेयर हो जाती हैं तो हम लोग कौन-कौन से इवैल्यूएशन टेस्ट को परफॉर्म करते हैं अपने Ophthalmic Preparation की क्वालिटी को चेक करने के लिए। मेरा नाम है डॉक्टर मेहताब सिंह, तो चलिए शुरू करते हैं।
कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए Dr. PKS and Dr. MPS Classes को और करें अपने B Pharm D Pharm का सपना साकार। Download the app now.
तो अगर हम लोग यहाँ पे जो हमारे Ophthalmic Preparation है उनके इवैल्यूएशन के बारे में बात करते हैं तो इसमें जो हमारा सबसे पहला टेस्ट है वो सिंपली हमारा Sterility Test यहाँ पे होता है। तो जैसा कि हम लोगों को पता है Ophthalmic Preparation हमारी स्टेराइल डोजेज फॉर्म होती हैं, तो उसमें किसी भी प्रकार का माइक्रो ऑर्गेनिज्म है कि नहीं है उसको डिटरमाइन करने के लिए हम लोग Sterility Test को सिंपली यहाँ पे परफॉर्म करते हैं। तो अगर हम लोग जो हमारा Sterility Test है उसके बारे में बात करते हैं तो जो हमारी स्टेरिलिटी टेस्टिंग है उसको करने में हम लोग बेसिकली दो मेथड्स को यहाँ पे यूज़ करते हैं। इसमें जो हमारा सबसे पहला मेथड है वो है हमारा डायरेक्ट इंक्यूबेशन मेथड। तो अगर हम लोग डायरेक्ट इंक्यूबेशन मेथड के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं कि जो भी हमारा कल्चर मीडिया है उसके ऊपर हम लोग जो हमारा प्रोडक्ट है या जो टेस्ट हमारा सैंपल है उसको हम लोग डायरेक्टली इंट्रोड्यूस करने का काम करते हैं। तो आसान तरीके से कहें तो यहाँ पे हम लोग एक कल्चर मीडिया को लेते हैं और जो भी हमारा प्रोडक्ट है, Eye Drop है, Eye Ointment है, हमारा लोशन है, जेल है, कोई भी Ophthalmic Preparation है उसको सीधे हम लोग कल्चर मीडिया पे एक रिक्वायर्ड अमाउंट वहाँ पे डाल देने का काम करते हैं, या जो हमारा टेस्ट सैंपल है उसको डायरेक्टली हम लोग कल्चर मीडिया पे डालने का काम करते हैं। ये मेथड हमारा डायरेक्ट इंक्यूबेशन मेथड कहलाता है। उसके बाद में जो दूसरा मेथड है वो है हमारा मेम्ब्रेन फिल्ट्रेशन मेथड। तो अगर हम लोग मेम्ब्रेन फिल्ट्रेशन मेथड के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पे हम लोग जो हमारे मेम्ब्रेन फिल्टर है उसको यूज़ करते हैं और जो हमारा टेस्ट सैंपल या प्रोडक्ट है उसको हम लोग अपना जो मेम्ब्रेन फिल्टर है उससे फिल्ट्रेशन करने का काम करते हैं। तो उसके बाद में जब हम लोग, अ, फिल्ट्रेशन कर लेते हैं तो जो भी हमारा वहाँ पे होता है मेम्ब्रेन फिल्टर उसको फिर हम लोग फ्लूइड से वॉश करने का काम करते हैं। तो अगर हमारा जो वहाँ पे प्रिपरेशन है उसमें किसी भी प्रकार का माइक्रो ऑर्गेनिज्म होगा तो वो हमारे मेम्ब्रेन फिल्टर पे हमें रुकते हुए देखने को मिल जाएगा। अब हम लोग यहाँ पे जो हमारा कल्चर मीडिया है उसको यूज़ करते हैं और उसके ऊपर जो मेम्ब्रेन फिल्टर है जिसके थ्रू हमने फिल्ट्रेशन किया था उसको सिंपली यहाँ पे एसेप्टिकली ट्रांसफ़र करने का काम करते हैं। तो यहाँ पे हम लोग इस चीज़ का ध्यान रखते हैं कि जब हम लोग ट्रांसफ़र करें तो किसी भी प्रकार का वहाँ पे कंटामिनेशन ना हो, जिससे कि हमारे रिजल्ट पे किसी भी प्रकार का गलत इफेक्ट ना आए, इसलिए हम लोग यहाँ पे इसको एसेप्टिकली ट्रांसफ़र करने का काम करते हैं। तो अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं कि कौन-कौन से कल्चर मीडिया को बेसिकली हम लोग यहाँ पे यूज़ करते हैं, तो यहाँ पे बेसिकली हम लोग दो प्रकार के कल्चर मीडिया को यूज़ करते हैं। इसमें जो हमारा सबसे पहला है वो है हमारा that is called the कहलाता है हमारा सोयाबीन कैसीन डाइजेस्ट मीडियम। तो अगर हम लोग सोयाबीन कैसीन डाइजेस्ट मीडियम के बारे में बात करते हैं तो इसका जो हमारा इंक्यूबेशन का टाइम और टेम्परेचर है वो क्या होता है, टेम्परेचर इसका होता है 20 से 25 डिग्री सेंटीग्रेड पे हम लोग इसमें इंक्यूबेट करते हैं 7 दिनों के लिए। तो इस कंडीशन में अगर हमारा जो प्रिपरेशन है उसमें किसी भी प्रकार का अगर वहाँ पे फंगी है या यहाँ पे जो हमारे होते हैं एरोबिक बैक्टीरिया है उनको डिटेक्ट करने के लिए हम लोग सोयाबीन कैसीन डाइजेस्ट मीडियम को सिंपली यहाँ पे यूज़ करते हैं। उसके बाद में जो हमारा अगला यहाँ पे कल्चर मीडियम है वो कहलाता है हमारा फ्लूइड थायोग्लाइकोलेट मीडियम। तो अगर हम लोग फ्लूइड थायोग्लाइकोलेट जो मीडियम है उसके इंक्यूबेशन टाइम और टेम्परेचर के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पे हम लोग इसको 30 से 35 डिग्री सेंटीग्रेड पर 7 दिन तक के लिए इसको इंक्यूबेट करने का काम करते हैं। इसमें अगर हमारा बैक्टीरिया यहाँ पे एरोबिक है या एन एरोबिक है उसको हम लोग सिंपली यहाँ पे डिटेक्ट करने का काम करते हैं। अब हम लोग यहाँ पे जो हमारा रिजल्ट है उसके बारे में बात कर लेते हैं, किस कंडीशन में हमारा टेस्ट पास या फेल होगा। तो अगर हमारा जो वहाँ पे होता है मीडियम उसमें किसी भी प्रकार की ग्रोथ, माइक्रोबियल ग्रोथ देखने को नहीं मिलती है तो उस कंडीशन में हमारा टेस्ट सिंपली वहाँ पे पास हो जाता है। हम ये कह सकते हैं कि हमारे Ophthalmic Preparation में किसी भी प्रकार का माइक्रो ऑर्गेनिज्म नहीं है। बट अगर हमारा जो वहाँ पे मीडियम है उसमें हमें किसी भी प्रकार का ग्रोथ देखने को मिलता है तो हम लोग यहाँ पे अपने टेस्ट को फिर से रिपीट करते हैं और जब हम लोग इसको रिपीट करते हैं उसके बाद में भी अगर हमें ग्रोथ देखने को मिलती है तो फिर हम लोग हमारा जो सैंपल है वो टेस्ट को सिंपली यहाँ पे फेल कर जाता है। तो आसान तरीके से कह सकते हैं कि अगर हमारा जो वहाँ पे, अ, हमारा कल्चर मीडियम है उसके ऊपर कोई भी ग्रोथ देखने को नहीं मिल रही है तो टेस्ट हमारा सिंपली पास हो जाएगा। अगर वहाँ पे जो मीडियम है उसमें किसी भी प्रकार की ग्रोथ देखने को मिलती है तो फिर हम लोग अपने टेस्ट को केयरफुली फिर से रिपीट करने का काम करते हैं और फिर भी अगर हमें ग्रोथ देखने को मिल रही है तो हमारा सैंपल सिंपली Sterility Test को फेल कर जाता है। अब हम लोग यहाँ पे जो हमारा अगला टेस्ट है जिसको हम लोग परफॉर्म करते हैं अपने Ophthalmic Preparation में, वो हमारा सिंपली Clarity Test यहाँ पे होता है। तो अगर हम लोग ऑप्थेल्मिक सॉल्यूशंस के बारे में बात करते हैं तो जो भी हमारे ऑप्थेल्मिक सॉल्यूशंस हैं वो वहाँ पे जो अनडिजॉल्व इंग्रेडिएंट हैं उनसे फ्री होने चाहिए और ये हमारे फॉरेन पार्टिकल से भी सिंपली फ्री होने चाहिए। तो आसान तरीके से कहें तो हमारे ऑप्थेल्मिक सॉल्यूशंस जो हमारे प्रिपरेशन है उसमें किसी भी प्रकार का कोई अनडिजॉल्व इंग्रेडिएंट नहीं होना चाहिए और उसके अंदर किसी भी प्रकार का कोई भी फॉरेन पार्टिकल वहाँ पे नहीं होना चाहिए। तो हमारा ऑप्थेल्मिक सॉल्यूशन के अंदर किसी भी प्रकार का अनडिजॉल्व इंग्रेडिएंट है कि नहीं, फॉरेन पार्टिकल है कि नहीं, उसको डिटरमाइन करने के लिए सिंपली हम लोग Clarity Test को यहाँ पे करते हैं। तो अगर हम लोग Clarity Test के बारे में बात करते हैं तो इसको भी अगेन हम लोग दो प्रकार से परफॉर्म करने का काम करते हैं। इसमें जो हमारा सबसे पहला है that is called the visual inspection. तो अगर हम लोग विजुअल इंस्पेक्शन के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पे जो भी हमारा ऑप्थेल्मिक सोल्यूशन होता है उसकी जो बॉटल है उसको हम लोग ब्लैक और वाइट बैकग्राउंड के अगेंस्ट व्यू करने का काम करते हैं। तो अगर हमारा जो वहाँ पे सोल्यूशन है उसके अंदर ब्लैक पार्टिकल्स होंगे तो उसको हम लोग जो हमारा वाइट बैकग्राउंड है उसके अगेंस्ट देखने का काम करेंगे, और अगर हमारा जो ऑप्थेल्मिक वहाँ पे सोल्यूशन है उसके अंदर अगर वाइट पार्टिकल्स हैं उसको हम लोग ब्लैक बैकग्राउंड से देखने का काम करते हैं। सिंपली कह सकते हैं कि अगर हम लोग ब्लैक बैकग्राउंड से देखते हैं तो जो वाइट पार्टिकल्स हैं वो हमें क्लियरली देखने को मिलते हैं, और अगर वाइट बैकग्राउंड में देखते हैं तो ब्लैक पार्टिकल्स हमें क्लियरली देखने को मिलते हैं। और यहाँ पे हम लोग इस चीज़ का भी ध्यान रखते हैं कि जब हम लोग विजुअल इंस्पेक्शन करते हैं तो वहाँ पे एक अच्छी लाइट होनी चाहिए जिससे कि प्रॉपरली वहाँ पे विजुअल इंस्पेक्शन हो पाए और वहाँ पे जो हमारा रिफ्लेक्शन है वो किसी भी प्रकार का ना हो। उसके लिए हम लोग जो हमारे अलग-अलग प्रकार के बैफल्ड होते हैं उनके अगेंस्ट हम लोग इसको देखने का काम करते हैं। तो अगर हमारा जो वहाँ पे लाइट है उसका रिफ्लेक्शन हमारी आँखों की ओर होगा तो फिर हमें देखने में दिक्कत होगी। उस, उस, उसके बाद में जो हमारा अगला यहाँ पे होता है method that is called the instrumental method. तो अगर हम लोग इंस्ट्रूमेंटल मेथड के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पे हम लोग अलग-अलग प्रिंसिपल्स को यूटिलाइज करते हैं इंस्ट्रूमेंटल मेथड में। तो अगर हम लोग यहाँ पे जो हमारा होता है पहला प्रिंसिपल उसके बारे में बात करते हैं तो वो हमारा लाइट स्कैटरिंग यहाँ पे सिंपली है। तो जब हम लोग अपना जो ऑप्थेल्मिक सोल्यूशन है उसके ऊपर लाइट को डालते हैं और उसके अंदर अगर पार्टिकल्स होंगे तो वो क्या करेगा, उस वो पार्टिकल्स हमारे लाइट को स्कैटर्ड करने का, फैलाने का काम करता है। तो इस कंडीशन में हमारा जो उस प्लेस पे प्रिपरेशन है वो कितनी लाइट को वहाँ पे फैला रहा है उसके बेसिस पे भी हम लोग यहाँ पे जो हमारा Clarity Test है उसको सिंपली कर सकते हैं। दूसरा प्रिंसिपल है that is called the light absorption. तो जो हमारा लाइट एब्जॉर्प्शन है, जब हम लोग अपने जो सोल्यूशन है उसके ऊपर लाइट को डालते हैं तो क्या होता है कि अगर उसके अंदर पार्टिकल्स होंगे तो वो कुछ अमाउंट लाइट को वहाँ पे एब्जॉर्ब कर लेंगे। तो हमारा वहाँ पे कितनी अमाउंट लाइट एब्जॉर्ब हो रही है उसको भी डिटरमाइन करने के लिए, उस, उसको भी वहाँ पे जो है डिटरमाइन करके हम लोग Clarity Test को सिंपली कर सकते हैं। तीसरा है हमारा principle that is called the electrical resistance. तो जो भी हमारे ऑप्थेल्मिक सॉल्यूशंस हैं, जब हम लोग उसके थ्रू इलेक्ट्रिकल करंट को वहाँ से पास करते हैं तो अगर जो हमारा वहाँ पे होता है, अगर उसके अंदर पार्टिकल्स वगैरह होंगे तो फिर उससे हमें इलेक्ट्रिकल रेसिस्टेंस वहाँ पे सिंपली डेवलप होते हुए देखने को प्राप्त होगा। हमारा जो करंट है वो हमें कम फ्लो होते हुए देखने को प्राप्त होगा। और ये जो हमारे प्रिंसिपल हैं इनके थ्रू हम लोग जो भी हमारा ऑप्थेल्मिक सोल्यूशन है उसमें पार्टिकल काउंट को भी ऑब्टेन करने के लिए इनको यूज़ करते हैं और पार्टिकल साइज डिस्ट्रीब्यूशन को भी यहाँ पे डिटरमाइन करने के लिए यूज़ करते हैं। तो अगर हम लोग जो हमारे इंस्ट्रूमेंटल मेथड है उनके बारे में बात करते हैं तो यहाँ पे हम लोग जो हमारा वीडियो इमेज का होता है प्रोजेक्शन का सिस्टम उसको सिंपली यहाँ पे हम लोग यूटिलाइज करते हैं और इसके थ्रू हम लोग अपना जो प्रोडक्ट है उसको यहाँ पे डिस्ट्रक्ट किए जो है बिना हम लोग अपना जो पार्टिकल का मूवमेंट है वो सिंपली यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे हम लोग अलग अलग जो अलग प्रकार के कैमरा वगैरह उपयोग करते हैं और उसको कंप्यूटर से वहाँ पे कनेक्ट करके सिंपली देख सकते हैं कि हमारे पार्टिकल का जो मूवमेंट है वो वहाँ पे किस तरह से हो रहा है। उसके बाद में जो हमारा अगला यहाँ पे है टेस्ट जिसको हम लोग अपने Ophthalmic Preparation में परफॉर्म करते हैं, that is called the leakage test. तो इसको हम लोग अधिकतर जो हमारे ऑइंटमेंट ट्यूब वगैरह हैं उनको जो उनके अंदर लीकेज को टेस्ट करने के लिए परफॉर्म करते हैं। तो यहाँ पे हम लोग सबसे पहले दस ऑइंटमेंट ट्यूब को सिंपली सेलेक्ट करने का काम करते हैं और उसको फिर जो उसके स्पेसिफाइड सील्स वगैरह है, कैप वगैरह है, उससे प्रॉपरली क्लोज कर देते हैं। जब हम लोग उसको क्लोज कर देते हैं तो फिर हम लोग जो उसकी आउटर सरफेस है उसको प्रॉपरली क्लीन करते हैं और अच्छे से ड्राई करने का काम करते हैं। तो जब हमारी जो ट्यूब्स हैं उनकी आउटर जो सरफेस है प्रॉपरली क्लीन और ड्राई हो जाती है, अब इसको हम लोग यहाँ पे एक जो हमारा हॉरिजॉन्टल है पोजीशन उसमें उस ट्यूब को प्लेस करते हैं। और किस चीज़ पे प्लेस करते हैं, यहाँ पे हम लोग जो हमारे एब्जॉर्बेंट, यहाँ पे हमारे जो होते हैं एब्जॉर्बेंट पेपर हैं उनके ऊपर सिंपली प्लेस करने का काम करते हैं। और जब हम लोग इसको जो हमारा एब्जॉर्बेंट पेपर है उसके ऊपर रख देते हैं हॉरिजॉन्टल जो पोजीशन है उसमें, तब इसको हम लोग एक ऐसे ओवन में यहाँ पे रखते हैं जिसका टेम्परेचर यहाँ पे 60 प्लस माइनस थ्री डिग्री सेंटीग्रेड हो। तो वहाँ पे जब हम लोग इसको एक तरह से रखते हैं और आठ घंटे के लिए सिंपली वहाँ पे छोड़ देते हैं। तो यहाँ पे हम लोग टेम्परेचर को इसलिए यूज़ करते हैं क्योंकि हमारे ऑइंटमेंट एक जो सेमी सॉलिड डोजेज फॉर्म है वो होता है। जब इसको हम लोग सिक्सटी डिग्री सेंटीग्रेड पे आठ घंटे के लिए मेंटेन करते हैं तो आठ घंटे तक वो लिक्विड की कंसिस्टेंसी में वहाँ पे होता है। तो अगर किसी भी प्रकार का लीकेज होना है तो वो सिंपली हमें होते हुए देखने को प्राप्त हो जाता है और जो हमारा वहाँ पे होता है एब्जॉर्बेंट पेपर है उसके ऊपर हमें लीकेज होते हुए देखने को प्राप्त होता है। तो इस कंडीशन में हमारा टेस्ट किस कंडीशन में पास होता है या फेल होता है, अगर हम लोग उसके बारे में बात करते हैं तो अगर हमें जो हमारा वहाँ पे जो होता है कह सकते हैं पेपर है उसके ऊपर किसी भी प्रकार का जो लीकेज है वो देखने को नहीं मिलता है तो सिंपली हमारा टेस्ट वहाँ पे पास हो जाता है। हाँ, तो इसको एक बार फिर से आसान तरीके से देख लेते हैं कि जो भी हमारे ऑइंटमेंट ट्यूब है उनमें से कोई भी दस ट्यूब हम लोग लेते हैं, उसको जो स्पेसिफाइड सील उसके क्लोजर है जिससे हमें उसको क्लोज करना है उससे प्रॉपरली हम लोग क्लोज कर देते हैं। हर ट्यूब की जो सरफेस है उसको हम लोग अच्छे से क्लीन कर देते हैं, साफ करते हैं, फिर उसको अच्छे से पोंछ के ड्राई कर देते हैं। और जब वो कम्प्लीटली ड्राई हो जाता है तो फिर हम लोग जो हमारे यहाँ पे एब्जॉर्बेंट पेपर है उनको लेते हैं और उसके ऊपर एक हॉरिजॉन्टल पोजीशन में उसको वहाँ पे इस तरह से रख देने का काम करते हैं। तो जब हम लोग इसको हॉरिजॉन्टल पोजीशन में प्लेस कर देते हैं तब हम लोग इसको एक जो ओवन है उसके अंदर रखते हैं और ओवन के टेम्परेचर को हम लोग 60 प्लस माइनस थ्री डिग्री सेंटीग्रेड पे आठ घंटे तक के लिए मेंटेन करने का काम करते हैं। तो जब हम लोग आठ घंटे तक इसको 60 डिग्री सेंटीग्रेड पे मेंटेन करते हैं तो क्या होता है कि हमारा जो ऑइंटमेंट है जो कि सेमी सॉलिड है वो लिक्विड के फॉर्म में आठ घंटे तक जब रहता है तो अगर किसी भी प्रकार का लीकेज होना है तो वो हमें होते हुए वहाँ पे देखने को मिल जाता है। तो अगर हमारा वहाँ पे किसी भी प्रकार का हमें लीकेज देखने को प्राप्त नहीं होता है तो उस कंडीशन में हमारा टेस्ट सिंपली वहाँ पे पास हो जाता है। और अगर हमें अपना जो हमारी दस ट्यूब है उनमें से अगर किसी एक ट्यूब में अगर लीकेज देखने को मिलता है तो फिर हम लोग क्या करते हैं कि बीस और ट्यूब लेते हैं और उनके ऊपर इस टेस्ट को सिंपली रिपीट करने का काम करते हैं। तो जब हम लोग आसान तरीके से कहें तो अगर हमारा किसी भी ट्यूब में लीकेज देखने को नहीं मिला तो हमारा टेस्ट पास हो जाएगा। अगर किसी एक ट्यूब में लीकेज देखने को मिलता है तो फिर हम लोग टेस्ट को बीस ट्यूब के साथ में फिर से रिपीट करने का काम करते हैं। और अगर एक से ज़्यादा ट्यूब में लीकेज देखने को मिलता है तो फिर हमारा टेस्ट सिंपली वहाँ पे फेल हो जाता है। हाँ, तो अब हमारा जो टेस्ट है वो किस कंडीशन में पास होगा, तो अब इस प्लेस पे क्या है कि स्टार्टिंग में क्या था कि जो हमारी यहाँ पे दस ट्यूब है अगर उनमें से किसी भी में हमें लीकेज देखने को नहीं मिलता है तो हमारा टेस्ट वहाँ पे सिंपली पास हो जाता है। उसके बाद में अगर एक में लीकेज देखने को मिलता है तो हम लोग बीस ट्यूब के साथ में टेस्ट को फिर से करते हैं। तो अब टोटल कितनी ट्यूब हो गई, थर्टी ट्यूब हो गई। और अगर उन थर्टी ट्यूब में हमें एक से हम कह सकते हैं कि not more than one अगर ट्यूब में लीकेज देखने को मिलता है तो उस कंडीशन में हमारा टेस्ट सिंपली वहाँ पे पास हो जाता है। तो इस कंडीशन में अगर हमारा एक से ज़्यादा अगेन हमें ट्यूब में लीकेज देखने को मिल रहा है तो उस कंडीशन में हमारा टेस्ट सिंपली फेल हो जाएगा। मीन्स यहाँ पे एक चीज़ आप लोग ध्यान रखिएगा कि जो हमने यहाँ पे बीस और ट्यूब ली उनमें से अगर किसी में भी एक में लीकेज हुआ तो फिर वो हमारा एक से ज़्यादा हो जाएगा। मीन्स अब हम लोग जो बीस ट्यूब के साथ में रिपीट कर रहे हैं उनमें किसी भी प्रकार उनमें किसी भी ट्यूब में अगर हमें लीकेज देखने को नहीं मिल रहा है तो उसी कंडीशन में हमारा टेस्ट सिंपली यहाँ पे पास होगा। उसके बाद में जो हमारा अगला यहाँ पे टेस्ट है that is called the metal particle in ophthalmic ointment. तो अगर हम लोग ऑप्थेल्मिक ऑइंटमेंट को किसी भी जो मेटल की ट्यूब है उसमें अगर स्टोर करने का काम करते हैं, पैक करने का काम करते हैं, तो हम लोग यहाँ पे मेटल पार्टिकल ऑप्थेल्मिक जो हमारा यहाँ पे टेस्ट है उसको सिंपली यहाँ पे परफॉर्म करने का काम करते हैं। तो इसमें भी हम लोग यहाँ पे जो हमारा ऑप्थेल्मिक ऑइंटमेंट है उनकी जो दस ट्यूब है, दस कंटेनर हैं, उनको यहाँ पे सिंपली हम लोग जो है लेते हैं और यहाँ पे हम लोग दस फ्लैट बॉटम पेट्री डिस्क को सिंपली यहाँ पे लेते हैं और हर जो ट्यूब है उसको हम लोग अलग जो हमारा फ्लैट बॉटम पेट्री डिस्क है उसमें कंप्लीटली एक्सट्रूड करने का काम करते हैं, कंप्लीटली उसमें बाहर निकालने का काम करते हैं। आसान तरीके से कहें तो हमने जो दस ट्यूब ली थी उनको एक एक जो पेट्री डिस्क है उसमें जो है कंप्लीटली दाब के बाहर निकालने का, उसके अंदर फिल करने का काम करते हैं। जब हमारा जो ये प्रोसेस कंप्लीट हो जाती है तो फिर हम लोग जो भी हमारी पेट्री डिस्क है उनको प्रॉपरली कवर करते हैं और इसको हम लोग 85 डिग्री सेंटीग्रेड पर दो घंटे के लिए हीट करने का काम करते हैं। तो जब हम लोग इसको 85 डिग्री सेंटीग्रेड पे दो घंटे तक हीट करते हैं तो क्या होता है कि हमारा ऑइंटमेंट लिक्विड की कंसिस्टेंसी में आ जाता है और अगर उसके अंदर कोई भी मेटल पार्टिकल होगा तो वो हमें नीचे की ओर बैठते हुए पेट्री डिस्क में देखने को मिलता है। उसके बाद में हम लोग इसको यहाँ पे फिर धीरे धीरे कूल करते हैं और उसको सॉलिडिफाई कर देते हैं। तो जब हमारा ऑइंटमेंट कम्प्लीटली वहाँ पे पेट्री डिस्क के अंदर सॉलिडिफाई हो जाता है तो फिर हम लोग उसका जो कवर है उसको प्रॉपरली रिमूव कर देते हैं और हम लोग यहाँ पे स्टेज जो हमारे माइक्रोस्कोप होते हैं जो कि इक्विप्ड होते हैं विद the I piece, जो हमारे माइक्रोमीटर्स हैं जो कि प्रॉपरली कैलिब्रेटेड होने चाहिए उससे इक्विप्ड होते हैं, उनमें वहाँ पे हम लोग उसको वहाँ पे इन्वर्ट उल्टा पोजीशन में प्लेस करने का काम करते हैं, जिससे कि जो हमारे पार्टिकल मेटल के पार्टिकल नीचे की ओर बैठे हैं फिर वो ऊपर की ओर हमें प्रॉपरली दिखना स्टार्ट हो जाए। तो अब हम लोग जो हमारा माइक्रोस्कोप है उससे अपना जो हमारा पेट्री डिस्क का जो इंटायर बॉटम है उसको एग्जामिन करने का काम करते हैं कि उसमें कोई भी मेटल के पार्टिकल्स हैं कि नहीं है। तो जब हम लोग जो भी हमारा पेट्री डिस्क का बॉटम है उसको उसके हर प्लेस को प्रॉपरली एग्जामिन करते हैं तो यहाँ पे फिर हम लोग जो हमारे मेटल के पार्टिकल्स हैं उनको सिंपली काउंट करने का काम करते हैं। और किन पार्टिकल्स को काउंट करते हैं जिनका साइज यहाँ पे जो है 50 जो माइक्रोमीटर है उस साइज का हो या उससे बड़े साइज के पार्टिकल्स को ही सिंपली हम लोग यहाँ पे काउंट करने का काम करते हैं। अगर उसका साइज हमारा 50 माइक्रोमीटर से कम है तो फिर उसकी काउंटिंग हम लोग सिंपली यहाँ पे नहीं करते हैं। तो अब हमारा जो हमारा होता है रिजल्ट वो किस कंडीशन में हमारा टेस्ट पास होगा, किस कंडीशन में फेल होगा, आइए उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो इस कंडीशन में क्या है कि जब हमारा जो हमने वो दस ट्यूब ली थी उनमें जब हम लोग जो पार्टिकल्स है उसको काउंट करते हैं तो अगर जो हमारा वहाँ पे पार्टिकल का टोटल नंबर आता है अगर वो पचास से ज़्यादा नहीं होता है तो उस कंडीशन में हमारा टेस्ट सिंपली यहाँ पे पास हो जाता है। और एक चीज़ और यहाँ पे है कि हमारा किसी भी एक ट्यूब के अंदर आठ पार्टिकल से ज़्यादा नहीं होने चाहिए। मीन्स हमारे किसी भी एक ट्यूब में वहाँ पे आठ पार्टिकल से ज़्यादा नहीं है और टोटल पार्टिकल अगर हमारा पचास से ज़्यादा नहीं है तो उस कंडीशन में हमारा टेस्ट सिंपली वहाँ पे पास हो जाता है। और अगर ऐसा नहीं होता है, पार्टिकल्स वहाँ पे ज़्यादा होते हैं, तो उस कंडीशन में हम लोग जो टेस्ट है उसको फिर से बीस ट्यूब पे रिपीट करने का काम करते हैं। और बीस ट्यूब पे जब हम लोग इसको रिपीट करते हैं तो अब हमारी टोटल कितनी ट्यूब हो गई, अब हमारी टोटल ट्यूब हो गई टेन प्लस ट्वेंटी, ये थर्टी ट्यूब्स हो गई। अब हमारा जो इस प्लेस पे डाटा आएगा उसमें क्या होना चाहिए कि जो हमारी यहाँ पे थर्टी ट्यूब्स है उनमें से not more than three tubes contain more than eight particle, उनमें से तीन ट्यूब से ज़्यादा में आठ पार्टिकल नहीं होने चाहिए। और टोटल पार्टिकल्स के बारे में बात करें तो वो 150 से अगर ज़्यादा नहीं है तो उस कंडीशन में हमारा टेस्ट सिंपली पास हो जाता है, और अगर उससे ज़्यादा हो जाता है तो उस कंडीशन में हमारा टेस्ट सिंपली यहाँ पे फेल हो जाता है। तो इस कंडीशन में आज हम लोगों ने यहाँ पे ऑप्थेल्मिक जो प्रिपरेशन है उनके यहाँ पे इवैल्यूएशन के बारे में बात कर लिया है। तो जो भी हमारा ऑप्थेल्मिक वहाँ पे प्रिपरेशन है वो किस टाइप का है उसके बेसिस पे भी हम लोग और जो टेस्ट है उनको सिंपली यहाँ पे परफॉर्म कर सकते हैं। अगर वो वहाँ पे सस्पेंशन है तो उसके जो स्पेसिफिक हमारे सस्पेंशन के टेस्ट हैं जो उनको हम लोग वहाँ पे करते हैं। अगर वो हमारा इमल्सन है तो हमारे जो वहाँ पे स्पेसिफिक इमल्सन के टेस्ट हैं उनको हम लोग उस प्लेस पे करते हैं। तो यहाँ पे जो हमारे Ophthalmic Preparation के मेन टेस्ट हैं उनके बारे में हम लोगों ने बात किया है। तो I think so ये जो हमारे Ophthalmic Preparation के इवैल्यूएशन के टेस्ट हैं ये प्रॉपरली आप लोगों को समझ में आ गए होंगे। अगर अभी भी कहीं कोई कंफ्यूजन है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। इस टॉपिक का पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और ऐसे ही वीडियोज़ को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और हमारे ऐप को भी इंस्टॉल करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you.